सत्ताईस साल की उम्र में विधानसभा पहुंचने वाले एक युवा में जो जोश जो जोश तब था वो आज भी बरकरार है। यही कारण है कि बदलती हुई राजनीतिक परिस्थितियों में वो अपने को मजबूत बनाए रखे हुए हैं। उनकी मजबूती का एक सबसे बड़ा उदाहरण यह है कि मुख्यमंत्री अखिलेश यादव ने गंगा जैसे संवेदनशील मुद्दे पर बात करने के लिए केंद्र में इनको अपना प्रतिनिधि बनाकर भेजा था। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं कैबिनेट मंत्री राजकिशोर सिंह जी की। आइए उनसे हम बात करते हैं। सबसे पहले तो आपको मुख्यमंत्री का भरोसा बनने के लिए बहुत बहुत बधाई।
चलिए, धन्यवाद।
यूपी में बेरोजगारी एक बहुत बड़ी समस्या है। आप एक वरिष्ठ मंत्री हैं, ऐसे में बेरोजगारी दूर करने के लिए आपके विभाग से बहुत सारी ऐसी योजनाएं हैं जो चलाई जा रही हैं, जिसमें डेयरी प्लांट एक सबसे बड़ा सबसे बड़ी योजना है। इस योजना को योजना के विस्तार के लिए या इससे रोजगार उत्पन्न हो, इस दिशा में आपका विभाग क्या कर रहा है?
देखिए, सरकार <clears throat> बनने के तुरंत बाद माननीय मुख्यमंत्री जी ने कामधेनु मुझसे बात किया और कामधेनु डेयरी योजना उन्होंने हमारे डिपार्टमेंट के लिए अडॉप्ट किया और उन्होंने ये पहले कहा सौ और पचास, क्योंकि आप जानते हैं जैसे छोटे छोटे जो हमारे गांव के नौजवान हैं जो रोज़गार करना चाहते हैं, अगर उनको शुरुआती दौर में लगा दिया जाता तो ये योजना फ्लॉप हो जाती। लेकिन इस योजना को सौ पचास के का दिया गया कि जनपद के जो कुछ ऐसे लोग मॉडल के रूप में जनपद में हैं, वो लोग जब इसे खोलेंगे और नौजवान देखेगा इससे लाभ कमा रहे हैं तो नौजवान आगे आएगा। तो मुख्यमंत्री जी ने फिर दस से लेकर सौ तक और सौ से लेकर एक हज़ार तक की योजना कामधेनु में दिया दिया। अब गांव में दस दस की जो डेयरी फार्म जाएगी उसमें हम जानते हैं हर गांव में दस पाँच लड़के नौजवान लड़के इससे रोजगार पाएंगे। इसी तरीके से कुक्कुट की योजना हमारी है कि अंडे पे एक करोड़ अंडा पर डे हमारे उत्तर प्रदेश में आता है, जबकि इतना बड़ा राज्य हमारा उत्तर प्रदेश है। अगर यहाँ सारे संसाधन मुहैया कराए जाएं तो हमारे तमाम छोटे छोटे उद्यमी काम करके अंडे का स्वयं उत्पादन करके आत्मनिर्भर हो जाएंगे और उत्तर प्रदेश एक सफल इस क्षेत्र में भी सफलता हासिल करेगा और लाखों लोग रोजगार पाएंगे। तो डिपार्टमेंटल जो रोजगार है वो रोजगार हम लोग दे रहे हैं। इसके साथ साथ आप देख रहे होंगे नौकरियां, तमाम नौकरियां हमने <clears throat> दिया भी और आने वाले समय में भी अभी देखे होंगे तमाम लघु सिंचाई में नौकरी निकली है, आपके पंचायती राज में निकल रही है, आपके लेखपालों की नियुक्ति निकल रही है, तमाम हज मतलब लाखों नियुक्तियां उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से फ्री किया है, लाखों नियुक्तियां निकल रही हैं और लाखों लोग रोजगार पाएंगे। तो हम मतलब अब सरकार हमारी पूरी तरीके से रोजगार के प्रति नौजवानों को गंभीर है। यहाँ कोई झूठा वादा नहीं है। यहाँ जो है हमारे देख रहे होंगे कुक्कुट की योजना जब पूरे पैमाने पे सफल हो गई तब आज आप इंटरव्यू मुझसे ले रहे हैं। यही देश की सरकार है, काम उनका कुछ नहीं है और उनका इंटरव्यू पहले चलने लगता है।
हम्म। हम्म, हम्म। कामधेनु की बात की आपने, तो कामधेनु योजना के बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि जो अभी जो लेटेस्ट जो उसका वर्जन आपने निकाला है वो एक बड़े लोगों की योजना बन के रह गई है। जो आपने उसकी मिनी योजना निकाली थी जिसमें कम पैसे से लोग जुड़ सकते थे, वो भी बहुत आम लोगों तक नहीं पहुंच पाई। तो अब उसको आम आदमी से जोड़ने के लिए कैसे क्या पहल कर रहे हैं आप?
किसी चीज़ के लिए आप देखते होंगे प्रचार प्रसार प्रसार होना चाहिए किसी योजना के लिए, तो कामधेनु योजना इतनी ज़बरदस्त लाइन में है और इतना ज़बरदस्त डिमांड इसकी है, लेकिन जो बैंक हमारे हैं बैंकों से थोड़ा दिक्कतें आती थी, लेकिन अब उसके लिए वो शासन स्तर पे उसको कसा गया, कहा गया है कि बहुत तेज़ी के साथ जिलाधिकारियों को निर्देश दिया गया है कि बैंकों से समन्वय बना करके चाहे जैसे इनका फाइनेंस कराइए।
जी। हम्म। जी। जी।
<clears throat> अब जो 10 और 20 और 25, 30, 40, 50 की हम दे रहे हैं कामधेनु योजना, इसमें बड़े पैमाने पे नौजवान अभी से रोज डेली सैकड़ों लोग मुझसे आके कह रहे हैं कि अब मंत्री जी जल्दी से जल्दी योजना अडॉप्ट कर दीजिए। तो हमारी योजना बन गई, बहुत जल्द मुख्यमंत्री जी ने घोषणा भी कर दिया है और बहुत जल्द ये योजना धरातल पे आ जाएगी।
आपका एक विभाग पशुधन भी है। अ, इस, हाँ, पशुधन, पशुपालन विभाग जो आपका था, हाँ वो भी, तो उसमें अ, इतने बड़ी संख्या में यूपी में पशु हैं, लेकिन उसके हिसाब से देखा जाए तो उतने अस्पताल नहीं हैं और उसके हिसाब से डॉक्टर नहीं है।
पशुधन, हाँ, ये पशुपालन में ही था। हर हर सात किलोमीटर पे पूरे उत्तर प्रदेश में हमारे हॉस्पिटल हैं, छोटे बड़े ज़रूर हर सात किलोमीटर पे आप आपको एक हॉस्पिटल दिखाई पड़ेगा।
इस दिशा में भी कुछ कोशिश कर रहे हैं? अच्छा। जी।
और डॉक्टरों की संख्या हमारे पास बहुत है लेकिन कम है, जितना होना चाहिए उतना नहीं है।
हम्म, हम्म।
उसके लिए हम अधियाचन भेजते हैं आयोग को <clears throat> Allahabad. अभी कुछ लड़के आए हैं डॉक्टर होके, कुछ पशुधन प्रसारी प्रसार अधिकारी करीब ग्यारह सौ आ गए हैं।
हम्म। हम्म,
और आप देखे होंगे एफएमडी टीकाकरण जो इस समय हमारा चल रहा है, ये वो देश के इतिहास में इतने बड़े पैमाने पे कभी एफएमडी का टीकाकरण नहीं हुआ था।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
और यह टीकाकरण जैसे पहले बच्चों
थोड़ा सा मैं इसके बारे में विस्तार से इसलिए जानना चाहूँगा आपसे क्योंकि वाकई में आपके विभाग की एक सबसे सफलतम योजना आई है सामने, लोगों के सामने, और चर्चा में है, सबसे बड़ी चीज़ है।
जी।
थोड़ा सा इसको विस्तार से हमारे दर्शकों को आप बताइए, हमारे पाठकों को बताइए।
इसी इसीलिए मैं कह रहा हूँ, काम जैसे पहले पल्स पोलियो चलता था, उसी तरीके से आज हमारा टीकाकरण एफएमडी का जो टीकाकरण चल रहा है, पल्स पोलियो के सेम उस पैटर्न पे चल रहा है।
जी।
और उत्तर प्रदेश में किसी कोने पे आप जाएं तो आपको लगेगा कि पशुओं को इस समय बहुत अच्छी व्यवस्था, पशुपालकों को बहुत अच्छी व्यवस्था उत्तर प्रदेश सरकार दे रही है।
अच्छा, अच्छा। तो अभी उसको आने वाले किसी नए फेज में ले जाने की योजना है या इसको नए मतलब आधुनिक और इसको करना है या इसी फेज में रखना है इसको?
देखिए, कामधेनु और कुक्कुट की जो बात आपने कहा, कामधेनु कुक्कुट की योजना ये ऐसी योजना है कि इससे आम आदमी गांव का जुड़ जाएगा, आम किसान नौजवान सब जुड़े हैं, तो ये योजना कभी फेल नहीं होगी, इसमें दिन प्रतिदिन प्रोग्रेस होगा।
जी। जी। दुग्ध उत्पादन एक बड़ा विषय है।
आवारा जो दूध दुधारू पशु हैं उनके लिए आवासीय योजना कभी शुरू करने की बात एक बार हुई थी, इस दिशा में अभी क्या चल रहा है अभी?
देखिए, आप देख रहे होंगे जो पशु अभी हमने, मैं गोकुल ग्राम देने जा रहा हूँ और हमारे पास वैसे भी तमाम जगह पे इसके इलाज के साधन भी हैं।
जी। हाँ हाँ। जी।
लखनऊ में भी है, नेताजी ने बराबर हमारे जो गौशाला है यहाँ, लगातार नेताजी भी दौड़ा किया करते हैं, मुख्यमंत्री भी जाते हैं, परिवार भी उनका जाता है, देखता है उसको।
जी। हम्म
वहाँ जितने टूटे फूटे चुटैल जितने भी पशु हैं वो वहाँ जाते हैं, उनकी दवाएँ होती हैं और दवा होने के बाद अगर फिर वो दोबारा वापस आ जाते हैं दूध के लिए तो उससे दूध भी निकाला जाता है।
हम्म। हम्म हम्म।
और जो आपने कहा कि ऐसे पशु जो छुट्टा घूमते हैं चौराहों पर शहरों में, आज के रेट में आप बहुत कम देखते होंगे, बहुत कम देखते होंगे, क्योंकि ऐसी ऐसी योजनाएं हमारी चल रही हैं, ऐसे ऐसे टेक्ने टेक्निकल दवाएं हैं जिनको खाने के बाद जो पशु हल्का फुल्का जो बाँच की तरफ जा रहा है, उस बाँच को वापस करने के लिए दवाएं हमारे पास हैं।
हम्म हम्म। हम्म।
बाँझपन को ख़त्म करने के लिए बड़े पैमाने पर स्कीम मैं चला रहा हूँ।
हम्म।
बाँझपन जो पशुओं में है, जिसे आवारा पशु आप करके छोड़ देते हैं, उस पशु को हम बाँझपन से मुक्ति दिलाने के लिए, जिससे उसकी सेवा हो, बरदारी हो, बच्चा दे, दूध दे, ये बड़े पैमाने पे उत्तर प्रदेश में चला रहे हैं।
हम्म हम्म।
इतने बड़े पैमाने पे कभी नहीं चला था और देख रहे होंगे बाँझपन बहुत बड़े पैमाने पर ख़त्म हुआ है।
जी।
आवारा पशु जो आप कहते थे वो बहुत कम दिखाई पड़ रहे हैं सड़कों पे।
हम्म हम्म।
जी।
मतलब मैं आने वाले दो तीन सालों में ये ऐसा आपसे आशा कर सकता हूँ कि दूध उत्पादन के क्षेत्र में आप एक क्रांति ला सकते हैं।
दूध उत्पादन के क्षेत्र में आज ही हम क्रांति ला चुके हैं, लेकिन आने वाले समय में हम 2017 के पहले उत्तर प्रदेश को हो सकता है देश नहीं दुनिया में हो सकता है नंबर एक पे ला जा कामधेनु दूध के क्षेत्र में कर दें।
विभिन्न जी। जी। जी।
इतने बड़े पैमाने पे हमारा काम प्लानिंग के तहत चल रहा है। अंडे के क्षेत्र में हम उत्तर प्रदेश को टॉप पे ले जाके कर देंगे।
जी।
ये हम और जो हमारी कुक्कुट की योजना है, मुर्गी पालन की योजना है, जैसे पशु हम दे रहे हैं ऐसे मुर्गी भी दे रहे हैं, बकरियां दे रहे हैं।
जी। जी।
हमारे पास सौ बकरियां, पंचानवे बकरी, पाँच बकरा, किसी भी ऐसे व्यक्ति नौजवान को हम दे सकते हैं जिससे वो फ्री में, जिससे वो रोजगार कर सके।
हम्म।
दस बकरी, आठ बकरी, दो बकरा हम तमाम नौजवानों को दे रहे हैं, तमाम किसानों को दे रहे हैं, जिससे वो अपनी स्थिति सुधार ले। मुर्गी जो होती है, उस मुर्गी को हम एक परिवार में अगर कोई गरीब परिवार है उसको पचास मुर्गी और साढ़े सात सौ रुपये और उसको राशन पानी दे करके छोटे धंधे को, जैसे गांव में कोई काम जिसके पास नहीं है, एक एक गांव में सौ सौ लोग, पचास लोग ऐसे हम करके दे रहे हैं।
ये सबसे बड़ी चीज़ ये आती है मुझे कि योजनाएं बहुत सारी होती हैं विभाग के पास या मंत्रालय के पास, पर योजनाओं के बारे में लोग नहीं जान पाते। जैसे गांव का, जैसे आपने कहा कि मुर्गी देते हैं, पैसे देते हैं, पर गांव का एक आदमी उसको पता ही नहीं है कि ये सारी योजनाएं उनके लिए हैं।
ये ये आपकी बात देखिए,
ये कैसे वहां तक, उस आम आदमी तक, उस एक व्यक्ति तक कैसे जाएंगी योजना?
देखिए दिक्कत ये होती है, जैसे आज हम हमारी गवर्नमेंट चल रही है, हम बड़े पैमाने पे प्रचार प्रसार इसको दे रहे हैं गांव-गांव।
ठीक।
अगली बुंदेलखंड में, अगली सरकार में बुंदेलखंड में बकरे बटे थे और मुख्यमंत्री जी ने सदन में कहा था, यही मुख्यमंत्री जी ने सदन का सदन में कहा था कि बुंदेलखंड में जो बकरे बटे वो सब खा गए, और ये सही है, सब खा गए, कहीं कोई इस योजना नहीं दिखाई पड़ी, दस पाँच लोग मिल के सब खा गए।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। हम्म हम्म।
लेकिन आज के रेट में जिस तरीके से योजना चल रही है कि पूरे उत्तर प्रदेश में कहीं आपको एक शिकायत नहीं मिल रही होगी कि किसी बकरे में किसी अधिकारी ने शोषण कर लिया, किसी मुर्गी पालन में कर लिया, कामधेनु में कर लिया, कुक्कुट में कर लिया।
हम्म हम्म।
एक आदमी नहीं कह सकता कि किसी ने किसी काश्तकार से, किसान से चाय पिया हो।
हम्म हम्म।
और यहाँ तक निर्देश है उनको हमारा कि अगर कोई आता है उसके पास कागज़ नहीं है तो आप सरकारी कागज़ पे उसका फार्म भरवा दीजिए।
हम्म। हम्म।
अगर उसके जेब में चाय पीने का पैसा नहीं है तो आप चाय वहाँ बैठा करके उसको पिला दीजिए। तो इसलिए किसानों को जैसे समाजवादी पार्टी से नेताजी से उम्मीदें थीं, उसी तरीके से सरकार आज चल रही है मुख्यमंत्री जी के निर्देश में। अब आप देख रहे होंगे
नहीं, मैं ये जानना चाह रहा था कि हम उस आदमी तक कैसे पहुंचाएं? जैसे आपने कहा प्रचार प्रसार हम कर रहे हैं, तो प्रचार प्रसार का क्या ऐसा माध्यम है?
हम
अखबारों के थ्रू जा रहे हैं, मीडिया के थ्रू जा रहे हैं, या कैंप लगा रहे हैं आप लोग?
हम अखबार में हम कैंप भी लगा रहे हैं, जो हमारा एफएमडी का टीकाकरण चल रहा है, जो हमारा बांझपन का कार्यक्रम चल रहा है पशुओं के, उसमें हमारे अधिकारी गांव-गांव जा रहे हैं और जहां-जहां जा रहे हैं वहाँ ये है कि आप इसका प्रचार और प्रसार करते रहिए।
जी। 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 जी।
तो इसीलिए तो भीड़ रही, नहीं तो कभी आप देखे होंगे कोई पशुधन पे ऑफिसों पे जाते नहीं थे।
हम्म हम्म।
और आज वहाँ इन लोगों को फुर्सत नहीं है, दिन भर जवाब देते देते, दिन भर काम करते करते कि अगर इनको बुलाइए तो ये कहते हैं साहब आज नहीं कल बुला लीजिए, बहुत भीड़ लगी है।
हम्म।
तो आज अगर इतनी भीड़ उमड़ रही है वहाँ, इतने लोग आ रहे हैं, विभाग नोटिस में है, तो कहीं ना कहीं काम जरूर हो रहा है।
एक सेंटर पॉइंट होता है हमेशा, जैसे मान लीजिए कि किसी एक विभाग के बारे में यदि मुझे जानना हो, उसकी योजनाओं के बारे में मुझे अगर जानना हो, तो जैसे मान लीजिए कि नए अभी न्यू मीडिया के ज़माने में वेबसाइट आया कि वेबसाइट है, आप लॉगिन कीजिए और इस विभाग के संबंधित सारी जानकारी ले लीजिए।
उस
तो ऐसी भी कोई योजना हो कि आप एक जगह आइए, एक क्लिक कीजिए, और या एक जगह आइए, एक सेंटर ऐसा बना हुआ हो जो उस विभाग से संबंधित सारी योजनाएं आपको बता देगा।
देखिए, हम टोल नंबर भी दिए हैं कि जिस जिसको जानना हो वो सारी चीज़ें उस टोल नंबर के माध्यम से जान सकता है।
हाँ, टोल नंबर है सर। जी।
दूसरी चीज़, आप वेबसाइट की बात की है, वेबसाइट पे भी हमारे सारे योज, सारी योजनाएं पड़ी हैं, उसको अगर कोई देखना चाहे देख सकता है।
जी। जी।
लेकिन गांव का आम आदमी जो वेबसाइट के बारे में, जो टोल नंबर के बारे में जो नहीं जानता, उसके लिए हमें टीकाकरण का जो माध्यम हमने लिया है, उस माध्यम से गांव-गांव हम प्रचार करा रहे हैं।
जी। नहीं जानता।
एक गांव में
मतलब उस टीकाकरण के माध्यम से गांव के लोगों तक पहुंच बना रहे हैं अपनी आप।
ए, एक गांव में जब 20 लोग पहुंचते हैं तो गांव के लोग स्वाभाविक रूप से सोचते हैं क्या हो रहा है, तो वहाँ पता चलता है कि ये टीकाकरण हो रहा है आपके पशुओं का और लेवी हमने माफ़ कर दिया था।
जी। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म हम्म।
आप देखे होंगे सदन में मुख्यमंत्री जी से हमने कहवाया था और घोषणा उन्होंने कर दिया था कि जो ले, लेवी पे किसानों से पैसा लिया जाता है टीकाकरण के लिए उसे माफ़ किया जाता है, तो माफ़ कर दिए और पचहत्तरों जनपद हमने ले लिया। पहले कुछ जनपद रहते थे, तो इससे कोई जनपद ऐसा नहीं है जो जिस जनपद में ये चीज़, ये सूचना सारी न मिल रही हो।
हम्म, हम्म, कृषि एक अहम विषय है और कृषि से जुड़ा हुआ सिंचाई है। सिंचाई के जो साधन जैसे ट्यूबवेल है तो बिजली नहीं मिल पाती है, नहर है तो पानी नहीं समय पे आता है उसमें या वहाँ सूख जाता है। तो इसके लिए भी कभी आपके मन में आया कि इस सारी व्यवस्थाओं को भी हमें ठीक करना है?
देखिए, ये शिवपाल जी का विभाग है और आप जानते होंगे सबसे सख्त, सबसे ज़्यादा सख्ती से और सबसे बड़े पैमाने पे तेज काम डिपार्टमेंटों में आज शिवपाल जी कर रहे हैं।
जी। जी। जी।
अन्य डिपार्टमेंटों में भी करते हैं, अपने भी कर ही रहे हैं। जो ज़मीन सुविधाएं थी नहरों का पानी उन्होंने फ्री कर दिया और कोई नहर ऐसी नहीं है जिसमें पानी न हो।
जी।
सिल्ट सफाई का काम उन्होंने बड़े पैमाने पर करा दिया, जो नहरें जाम पड़ी थी।
हम्म, हम्म।
तो काम और जो टूटी फूटी जो ट्यूबवेलों की बात आपने कहा, ये ट्यूबवेल भी उनके पास है। ट्यूबवेलों के मरम्मत के लिए उन्होंने बहुत जल्द देखे होंगे घोषणा किया है कि सारे ट्यूबवेल हमारे चालू हो जाएं और ट्यूबवेलों पे जो भी सरकारी ट्यूबवेल है उस पर लाइन अट्ठारह से चौबीस से चौबीस घंटा नहीं तो अट्ठारह से बाईस घंटा लाइन उस पर रहती है।
हम्म, हम्म, हम्म।
नहरों पे आपने कहा नहर जहाँ जहाँ है वहाँ आप देखे होंगे एक आदेश है कि एक मिनट भी वो लाइन वहाँ न कटे। तो नहरों में पानी के लिए कोई बिजली की दिक्कत नहीं है, वह किसान से जुड़ी समस्या है, उस पर हम पूरा ध्यान दे रहे हैं, पूरी सरकार दे रही है।